तो यह आपके पास कोई डेटा है जो एक्च्वल में किसी इस तरह के डेटाबेस पे रखा हुआ है और यूरल है वो इस जगा पे होस्टेड है आप जब इस API को इंटिग्रेट करना चाहोगे तो आपको यह वाली API रिक्वाइड है क्या मकसर वापिस जाते हैं किसी दूसरे को खोल के देखते हैं सेम आउटपुट आ रहा है तो मतलब मैं सही कह रहा हूं ठीक है माइनस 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 मैंने खोली पोश्ट बिल्कुल सह यह वह यूरल दे रहा है उसके अंदर अब्जेक्ट टाइप का ही डेटा है उठाओ लगाओ चलाओ API इंटिग्रेट करता है एक होता है जो आपकी यूई देखेगा क्या मतलब यह यूई बनानी है जैसे कि मैंने है ठीक है कॉपी है पढ़तो रहे हैं पढ़ने लगे वह स्टार्ट होने लगे प्रॉमिस क्यूं पढ़ा है वो भी आपको समझ आ जाएगा जैसे कि यह यूई है ठीक है मैंने बोला भाई यह यूई बनानी है यह काम है यूई डवेलपर का अब सपोस्ट करो आपके यू पॉम है दस पॉम है उनका डेटा जैसे के अभी आप चलो ठीक है डेटा जो भी उसको छोड़ो उनकी फॉम वैलिडेशन करनी है उनकी फंक्शनलिटी लिखनी है इन्पुड यहां से आएगा किस तरह आएगा उसके लिए आपके पास होता है फंक्शनल डिवेलपर ठीक ह जो यह काम करता है जो आपके सारी फंक्शनलिटी लिखता है ठीक है जो आप लिखना सीख रहे हो तो यूई डिवेलपर फंक्शनल डिवेलपर आपके डोनों में काउंट हो रहे है ठीक है फिर आता है API इंटिग्रेशन डिवेलपर जो API इंटिग्रेट करता है API इसके एर मरम अर्र देखता है आर्र हैंटलिंग देखता है वह अब आपकां सिरा पाइब फैक सब्सक्राइब जिसको यह तीन零ेजें आती इंग जर्पा मिलाओ तो वापस को चीछा नियो ओल्ल पर वहीं जिनको जी यह रहे यह अजा नो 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 सुन दोबारा मैं मैंने बोला कि यह मैने डिटा बना दिया है तुम्हें मैंने इस तरह जैसन ब्यूटिफायर में दिखा दिया और मैंने बोला भाई यह URL है यह लो और आप चलाओ तही है अब आप suppose कर लो थोड़ी देर के लिए कि आप API integration developer हूँ, ठीक है, ओके वापस आते हैं, इस API को मैंने copy कर लिया, और मैं आता हूँ, URL, यही, यह application programming interface, चलो यह थोड़ा से explain कर देता हूँ, API क्या होती है, application programming interface, इसका full form है, यह एक code है, ठीक है, यह एक code है, और यह तुमारा code ह ठीक है, तुमारा code जो के यह सब है, यह इस code के साथ associate हो जाए और तुमारे code के साथ communicate करके तुमारे पास adjust हो जाए और चल जाए, this is called, यह काम है API का, इस काम को कहते हैं API, दो code को आपस में connect करा देना, दो code को आपस में communicate करवा देना, it is called API, API integration क्या होती है, जो communicate करने के code, तो यह जो क्या भी हम लिखने लगे, ठीक है, थोड़ा सा revise करते हैं पुराने काम को, learning promise, learning promise के अंदर एक promise लिखा गया है, जो के यह है, जिसको मैंने highlight किया हुआ है, तो यह, learning promise में जब return किया एक promise, तब पता चला कि वो resolve हुआ है, या reject हुआ है, clear है इतना, okay, वापस आत हुआ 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 है, इसको मैंने comment किया, इसको मैंने comment किया, ठीक है, all shift F, और मैं जाता हुआ, const, API call, एक function मना दिया, मैंने, API call is equal to this, ठीक है, let API URL is equal to this URL, ठीक है, console.log API URL, ठीक है, API call, और इसको मैंने call कर दिया, console में क्या आएगा, मेरे पांस, हाँ, वैसे ही आएगा, ठीक है, API call हो गई, ठीक है, और बाकी सारे जो जवाब नहीं दे रहे हैं, या वो confused है या पता नहीं है, पूरी एरे आएगी, दो भाई से, दो भाई तो यह जवाब दे रहे हैं, और आप, और आप, लिंक आएगा, या पूरी एरे आएगी, लिंक आए, दो लिंक वाले, दो एरे वाले हैं, सही है, सेफ किया, और, रिफ्रेश करा, मेरे पार लिंक आ रहा है, ठीक है, लिंक वाले भाई जीत गया भी, क्यूंकि, आप मैंने एक, API के URL का एक विरियाविल है, उसमें वो लिं का भी रखा हुआ है, मैंने API इंटिग्रेट करने का तो कोड लिखा ही नहीं, तो उसने मुझे वो URL कॉंसोल में लाकर दे दिया, लेकिं जाएगा, लेकिन इस तरह नहीं जाएगे न, जो जैसन प्यूटिफायर, अगर मैं इसकी बात करूँ ये, मुझे इस तरह कॉंसोल पर चाहिए, ये वाला डेटा जो आपके बाद शो हो रहा है, ये API इसको लिए आपको API का कोड इंटिग्रेट करना पड़ेगा, जो अभी हम करने लगे है, हाँ, बताता हूँ ये क्या है, इतना अभी दर का काम क्लियर है, इसको बन कर देते हैं, शाहिए, API method है, उसका नाम है fetch, क्या नाम है, fetch, मैंने लिख लिया fetch, सही है, ओके, fetch आप से बोलता है, मुझे बता दो कौन सी API है, मैंने बोला भाई, API URL, ठीक है, सही है, ये गलत लगा है, ठीक है, फिर वापिस आते हैं थोड़ा सा पीछे, मैंने आपको बोला था, API promise return करती है, ठीक ह API promise return करती है, आते है, dot then, dot catch, all shift है, ठीक है, सबसे पहरे, error का callback लिखते हैं, ठीक है, मैंने यापे लिखा, ERR, जो मर्दी लिखो, आप ये लिख सकते हैं, API error, console.log में मैंने बोला, error in API integration, सही है, और यहां मैंने बोल दिया, जो actual error है, मुझे वो भी दिखा दूँ, ठीक है, ये तो हो गया catch, catch में आप हमेशे यही लिख होगे, इसके लावर कुछ नहीं आएगा, वो अलग बात है, अलग बात क्या है, वो भी अभी देख लेते हैं, कि मैं क्या बताना चाहा रहा था, हाँ, मैंने आपको क्या बोला था, 95% chances है, promise resolve होने के, 5% chances है, catch चलने के, ठीक है, ये हमारा है, success call जो के then में लगता है, मैंने या पर, instead of success, मैंने लिख दिया, API response को मैंने, rest लिख दिया, clear है, कोई मसला तो नहीं है, okay, console.log, rest, ठीक है, line number 124, line number 127, 127 पे तो बड़ा-बड़ा कमिंट दिख जाएगा, error in API integration, line number 124, rest, ठीक है, save किया, और refresh करा, उसने मुझे 124 पे कोई response ला कर दिया है, ठीक है, जिसके अंडर वो मुझे ये सब बता रहा है, इसको आप थोड़ा से explore करते हैं, कि ये क्या है, ठीक है, सबसे बहले तो मैं, अगर सबसे last में आ जाओ, URL, उसने वो ही URL लाके दिया, जो मैंने पास किया था, that means, browser को पता च जब भेजोगे किसी API पे, तो वो जाता है, body में, ठीक है, अभी इसमें कुछ नहीं है, क्योंकि हमने कुछ भेजा ही नहीं है, body को भी हटा दो, ठीक है, body used नहीं हुई, जाहरे कुछ नहीं भेजा, तो यहां पे false आ है, ठीक है, header, header को छोड़ देना, अभी हमारी काम की ची जाना हो, जैसे check-out में हम करते हैं, उसके लिए यह है, यह भी हमारा काम नहीं है, status 200, ठीक है, और status tax of type को भी छोड़ो, दो चीजें इसमें हमारे काम की है, एक ok true, और एक status 200, ठीक है, थोड़ी देर के लिए यहां pause करके मैं वापिस जाता हूँ, और मैं लिखता हूँ, API codes, ठीक है, उसने बताया 200 ok, the 200 ok status indicates the request succeeded, ठीक है, यानि कि मेरे पास status code 200 आया है, ok true आया, that means मेरी API integrate हो चुकी है successfully, ठीक है, तो यह क्या बोल रहा है, मेरे समझ में नहीं आ रहा, यह तो मुझे यह लाके दे रहा है, इस message को दिखाने का मक्सद यह है, कि आपका जो data है, API successfully integrate हो चुकी है, लेकिन आपका data readable format में नहीं है, वो JSON में नहीं है, इसलिए मैं आपको वो नहीं दे सकता, ठीक है, डेटा आपका readable format में नहीं है, असान लफ़जों में JSON format में नहीं है, तो मैं वो आपको नहीं दे सकता, ठीक है, ok कोई मसला नहीं, वापस शाते हैं मैंने बोला return कर दो रेस डाट जेसन है यह जो डाट जेसन का फीचर है इस सारे डिटा को अब वो कनवर्ड कर देगा जेसन में यह असल में हमारा API का डेटा था जो के रीडेबल फॉर्मेट में नहीं है ठीक है तक यह है अब जब यह रिटेंट कर रहा है तो शाहिए मैं एक और दोट डेंट लगा देता हूं देन बिल्कुल यूज करेंगे जब आपने एक जिगा रिटेंट कर दिया तो वो अगले देन में मिलेगा ठीक है यहां पर मैंने पेरामीटर में लिख रहा हूं एक्चुल डेटा और अब मैंने कॉंसोल कराया एक्चुल डेटा को सेफ किया और अब मैं रेंडर करता हूं तो मेरे पास सकस्पुली टैन एरेज आ चुकी है जो डेटा मैंने अभी इस एपियाई से किसी दूसरे कोड़ पर रखा हूँ था अपने पास चला लिया एपियाई इंटिग्रेशन भी यही है और एरर हैंडलिंग डीबगिंग भी यही है एक दूसरी जगा पर रखा हुआ डेटा आपने अपने पास इंटिग्रेट करके कॉंसोल पर चला दिया कॉंसोल पर चला दिया मतलब अपने पास से ला लिया डॉम पर भी चली जाएगा मतला थोड़ी ठीक है एपियाई यह प्रॉमिस क्या है अगर हम थोड़ी सदेर के लिए इस एक्जेंपल को खोल लें तो यह हमारे पास मैंने लर्णिंग प्रॉमिस का एक प्रॉमिस आपको बना कर दिखाया था कि भाई इस तरह प्रॉमिस बनता है आपका सवाल होना चाहिए सर जो API बनाई है उसका भी को आ रही है ठीक है तो यह आपने इसका प्रॉमिस बनाया था तभी लेंडिंग प्रॉमिस ने डॉट डैन में सक्सेस लिया और एरर में एरर लिया ठीक है तो कंट्रोल भी करते हैं वापिस अपने API कॉल वाले फंक्शन बराते हैं और इसको एक दफा दुबारा रिवाइस क ठीक है सिर्फ आपको क्या करना है API उठानी है आपने API उठाई और फैच आपके पास API इंटिग्रेट करने का जो फीचर है फैच आप ऐसा नहीं करना चाहरे तो आप ऐसा भी कर सकते हो भाई आपने बोला लाइन जाय नहीं करना मैं इसी को कॉपी कर लिया कोई मसला नहीं से मब करेगा अंट आओ लेकिन अड्लिन को आपका होनले चाहिए पता चल चाये इवन कि में तो हर दो पर लगा रहा होता हूं के वहला दैर टेन क्या कर रहा है आप क्या कमिट लिख सकते यहां पर भाई यहां पर लिटन डेटा डेटा सुक्सना है लेकिन रीडेबल नहीं है जी हाँ नहीं नहीं प्रोफेशनल नहीं लेकिन जब तक को डिलिवर नहीं करना होता ना अपनी लाइन्स के लिए लिख लेता हूं ठीक है ताकि आपको पता रहे भई यहां पर यह इस्यू आया वाए तो हमेशा डेटा आपको क्योंकि आपने डेटाबे नहीं मंगवा रहे ना वह अरिजनल डेटाबेस आप प्रोफेशनल डेटाबेस लाइक देस आप इसको यूज कर रहे हो तो जब वह आपको मिलेगा थोड़ी देर के लिए दुबारा इसको बन कर देते इसको खोल लेते सेफ किया और वापिस आतने रिट्रेश करा उसमें बोला भाई मैंने अपियाई सकस्फुल इंटिग्रेट हो चुकी है ओके आपके पास ट्रू आया है लेकिन बंदे ने आपका डेटा किसी और फॉर्मैट में रखा हो था वो मेरे पास जेसन में नहीं है तो मैं आपको वह दे नहीं सकता वरना एक्शुल में यह एक्शुल में अपियाई का डेटा ही है मैंने भूल ठीक है आप ऐसा करो कि रिटर्न कर दो जो डेटा आ रहा है उसको जेसन में और नेक्स्ट देन में मैंने क्या बोला कॉल बैक में लिए एक्शुल डेटा एक्शुल डेटा के बज़ए आप अपना नाम करना चाहो अगर मैं यह आ बता रहा हूं ठीक है बात करते हैं इस वाले देन की इसमें आपकी API हिट हुई response यह जो रहस है यहां पर आपको data मिला which is not a form of json जो json format में नहीं है ठीक है फिर मैंने इस वाले API के data को बोला आप एक return कर दो जो भी return आ रहे ना उसको json में अब जब आपने return करवा दिया ना तो वह हमेशा next then में चलेगा नहीं चलेगा क्योंगे यहां पर तो इंटीग्रेट हो रहा है हुआ नहीं है हो रहा है और कब मिलेगा अगले देन में एक प्रॉपर फीचर है ना जो promise resolve परता है तब ही मैंने एक नीचे दुबारा देन लगाया है ठीक है मैं आपके कहने पर वो करके दिखा देता हूं ठीक है यहां बर खोला इसको और मैंने लिखा यहीं कहना चाहरे हो इसको चला के देख लेते हैं तेफ किया कि प्रॉमिस पैंडिंग बोले रेंडर हो रहा है थोड़ा टाइम लेगा वह लेकिन तो वह अगले देन में मिलेगा हाँ ठीक है तो जब भी यह आपके पास इस तरह का पैंडिंग आए तो इसका मतलब है प्रॉमिस रिजॉल्व होने में देर ले रहा है तो आप ऐसा करोगे भाई जो भी रिजॉल्व हो रहा है उसको रिटर्ण कर दो जब रिटर्ण होगा अगली बार वह आपको रिजॉ इन में से एक दूसरी उठा के चला आगर देखते हैं ठीक है कि चल रहा है नहीं चल ला कोई मसला तो नहीं है मैं पोस्त वाली उठा लेता हूं जिसमें हमारे पास अब हंट्रेट डेटा है पॉपी किया इसको यहां पर हमारे पास तो 10 डेटा आ रहे हैं साहिए और यहां पर मैंने लगा दिया इसको अब और इसको हटा देते हैं API URL लिख देते हैं API URL ठीक है अब हमारे पास जो डेटा आना चाहिए वह हंड्रेट एर एरेज ऑफ अब्जेक्ट में हंड्रेट होना चाहिए और उसको हम देखते हैं क्या है कि अंडेट डेटा सक्क्रेसफुली इंटिग्रेट हो चुका है ठीक है और यह रहे आपके वह सारा डेटा जो आपको यहां रख्था होगा कि मेरे तो हजार्द कुछ में नहीं हैं बहुत होते हैं काम इसी तरह होगा तो पर एप्या इंटिग्रेशन का काम यह यह वह आप डेटा कैसे मैनेज करोगे उसके लिए आपको वही कराने लगे ठीक है वही कराने लगे अब इसमें इसको मैं इस वज़े से यूज नहीं कर रहा है आप इसमें देख सकते हो भाई यह जरूर पता नहीं किसी और मुल्की एप्याई है क्योंकि इनमें इंगलेश वगारा वाले मामलात में लिखे हुए है ठीक है कंट्रो देखते हैं भी देखो इधर भी यह लिखावा है अगर इधर एक्चुल लिखा होता ना तो हम कोई ने कोई गेम कर सकते थे लेकिन इधर भी वही है जैसे कि मैं एक एप्लिकेशन पर काम कर रहा था उसमें डेटा पता कैसे भीजना था वह थी इंगलिश उर्दू दोनों पर ना च्ति अब है जैसे कि इसकी बात करते हैं यह एकडिक्ट है इसके अंदर दो ऑबजेक्ट है एक में इंगलिश का डेटा एक अर्दू का डेटा अब मैं क्या करता जैसे एक अप्लिकेशन रंडर हो वो हमसे permission मांगता है तो इस तरह मैंने application से जैसे वो render होती है मैंने permission नहीं मांगी मैंने बोला जोश की language या वो ठालो setting से language उठा ली अब English आ रही है तो English वाला दिखाएगा उर्दू सिलेक्ट करें तो उर्दू वाले पर शिफ्ट हो जाएए चाइनीज हो जर्मन हो सारा डिटा आपको API से सट होके मिलता है जी यह डिटा आपने एक दूश्री हाँ करेंगे क्या आपके बास शपोस करो के तुम किसी जवाप परो तो अब आपको जब एक e-commerce है दी गई है बनाने के लिए अब आपने बोला कि अब मुझे होंगी 10,000 अगर आप अगर मैं यह दर आते हैं मैं गया हाटी पे गया हाँ बदाता हूं मैं यह आपके पास यह प्रोडेक्स आ रही है जिसमें क्या लिखा हुआ तस्मीर है विंटर फैब्रिक्स यह एक हैडिंग दी हुई है फिर उसने बोला कि यह प्राइज है यह डिस इस तरह है आपको डमी डेटा बनाके नहीं दिखाना यह दरूर किसी ने किसी डेटाबेस से आ रहा है कि जी समझे है तो यहां पेले काम फदूल नहीं है हाँ बिल्कुल कर सकते हैं थोड़ा सा खेलना पड़ेगा बिल्कुल पॉस्टिबल है हाँ बिल्कुल पॉस्टिबल है मैंने एक एप्लिकेशन मनाई थी उसमें क्या हो रहा था क्यूर कोड़ स्कैन करना है तो डेटा जो जैसे कि मैं हूं मैंने क्यूर कोड़ स्कैन किया मेरी यूजर आइडी ते 15 तो वह पास होके मॉंगो डीवी या फाइरबेस पे नहीं एक्सल पर जाकर देखर 15 को जाकर प्रेजेंट करते हूं एक्सल पर काम करते करते हैं सब सीख जाओगे जो यह काम है यह वाला काम यह सीख जाओ बश्च बात तो एक यह सही है अब आप सपोस्ट करो इंशाल्ला आज नहीं तो कल फेस्बुक में तुम्हारी जॉब लग गई तुम्हें तुम्हें बिठा जिया किस दिखा पर जहां पर फेस्बुक की टाइम लाइन होती है तुमने बुला यार वो तो करोड़ों पोस्टे हैं मैं कहां से एरे ऑफ बनाता रहूंगा आपको एपिया देता हूं मैं वह ल लाइव यह जो सारा डिटा आपको दिख रहा है किसी एपियाउस श्राप के पास उठकर आ रही है अगर मैं पर जाता हूं लाइब पर तो लाइब पी लाइव यह वाली पर रखा हुआ है ही हाट और सिर्फ आप तब तक बनाँगे जब तक आप प्रैक्स मोड पर हो आपका डेटे को जो आपका डेटा है उस पे कुछ इस तरह का रेंडमाइस फंक्शन किया हुआ है जो पहले था आपको डिफरेंट हो जाए मतला थोड़ी है लेकिन अगर इस साइट की बात करें तो यहां पर अगर आप रिफ्रेश करोगे तो आपके पास वही बाला डेटा आएगा ठीक है तो डेटा आपके पास ऑल्वेस एपी आई से आएगा कोई आपको डमी डेटा नहीं दिखाएगा जब तक आप स्टेटिक कांपना कर रहे हो स्टेटिक और डैनमिक क्या होते हैं स्टेटिक डेटा मतलब जो डेटा कभी ना चेंज होने वाला हो जो हाट को डाइनमिक डेटा जो जैसे कि यह किसी एपी आई से उठकर आ रहा है कि बिल्कुल चेंज करते हैं ठीक है हम अब क्या करते हैं जो हमारी यूजर लिस्ट थी उसको हम डॉम पर रेंडर करते हैं यहां पर ठीक है अहमण डेटा सेफ किया कॉल किया यह मेरे पार यूजर आ रहे है ठीक है ओके चलो आपका रिवाइस हो जाएगा और बाकि सबको मैंने पढ़ाया था मैप का function met का function पढ़ाया था लास्ट क्लास में प्रेक्टिस वाला एक लूप चलाने की जरूद तो नहीं है यह है तो बता दो नहीं नहीं ना चलो आगे बढ़ते हैं अब मैंने बोला कि मेरा काम हो रहा है लाइन नंबर 128 में 128 में सब्सक्राइब कंडिशन लगा लेते हैं इफ अहमट डेटा एरे है डॉट लैन ल इंजीट ग्रेटर दैन अगर है जीरो से तो फिर आप आप इसके अंदर आजो ताके किसी किसम की एरे की गुंजाईश ना हो ठीक है सेफ किया और मैं आ जाता हूं HTML में हलो जेस के बजाए प्रुकि बजाए इस अब सही है ओके मसला है तो मुझे बताना ठीक है मैंने यहां पर बना दिया एक यूएल और उसको एक आईडी दे दी मैंने लिश्ट ठीक है सेफ किया वापिस आता हूं कहां पर यहां पर और मैंने एक विर्याबिल बना लिया लेट यू यू एल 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 एलिमेंट इस इक्वल टू डॉकुमेंट डॉट गेट एलिमेंट बाइड या था लिस्ट लिस्ट मैंने बना दी लिस्ट ओके वापिस आते हैं अहमद डेटा डॉट मैप साहिए अहमद का जो डेटा था जो एरिया उपडेट का डेटा है मैंने उस पर चला दिया मैप मैप का फंक्शन आपको एक कॉल बैक रिटेंड कॉल बैक लेता है प्रम पैरेमीटर में मैंने दिया इसको सब्सक्राइब मैप का जो कॉल बैक फंक्शन है वह अपने पैरेमीटर में लेता है दो चीज़ें एक आइटम एर्य में क्या आइटम्स हैं दूसरा एरे का इंडेक्स उस आइटम का इंडेक्स समबर क्या है मैंने वोल दिया भाई आइटम कॉमा इंडेक्स ठीक है लॉग आइटम करा लेकिन और क्योंकि हमें पता एपिए सक्सेस्फुल इंटिग्रेट हो रहे तो जिसकी वज़ासे यह वाला डेटा मुझे नहीं चाहिए सिर्फ मेरा जो मैप है लाइन नंबर 133 यह चला कर दिखा दो सेफ किया और रिफ्रेश करा तो मेरे पास सारव और एकमा स्क्रिप्ट यह ठीक है एक अब्जेक्ट जिसके अंदर यह रडेटा दूसरा डेटा तो यह जी वह भी यूज़ कर सकते हैं सेम वर्क करेगा एडवांस मैप है ठीक है फॉर इच क्यों नहीं यूज़ कर सकते चलो वह बात बदा देता हूं फॉर इच आपका देखते हैं मुझे तो खबस करो तुमने बोला भई के नेम और आइडी यहां चाहिए रेंडर रही है ओके वापिस आते हैं कि मैंने बोला भरी आप क्या करो आइटम में तो मुझे पता चल गया क्या मिल रहा है इसको बंद कर देते हैं चलो खोल डेते हैं इसको भी रिट नहीं चला आप लोग अपना इंटरनेट चेक करों मेरे पास मेरे व्ला ही और ह्लशू और हम शिर्च बाया आपपना ओना यह तर्रा त हम एव जोर喜 प्लब यह जर मली और हम्ला मेरे बकलर ट्रा यह ब चॉश्या ।